नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सनमार आसार मा की अंतिम तिथी को पुर्णिमा तिथी होती है और इस बार की आसार पुर्णिमा बहुत खास है क्योंकि बुद्धवार के दिन मनाई जा रही है इसके बाद सावन सुरू हो जाएगा और स्वावन के पवित्र महने में देवादी देव महादेव की पुजा अर्चना सुरू हो जाएगी तो इस पुर्णिमा का और भी जादा महत होता है क्योंकि आसार पुर्णिमा के दिन गुरू पुर्णिमा मनाय जाती है इस दिन ब्यास पुजा के नाम से भी इस दिन को जानते हैं इस दिन गुरू की पुजा होती है और पूरे भारत में बरिस रधा के साथ मनाय जाने बाला ये पर्व है पुराने समाने में जो विद्यार्थी होते थे गुरू जनों के उनको सम्मान देते थे और उनको धन्यवाद करते थे कि उन्हें सिख्छा दी गई लेकिन इस बार की पुर्णिमा के दिन कुछ बिसेश प्रयोग करके आप जीवन की मुश्किलों से बाहर निकल सकते हैं तो गुर्णिमा है अपने अपने गुरु जनों का आप असिवाद जरूर ले लेकिन अगर आपका गुरु नहीं है कोई तो आप भगवान सिव को अपना गुरु मान कर उनकी ही पुझा करें इस दिन धन प्राप्ति के लिए 11 पीली कौडिया ले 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 उसको हल्दी से कलर करके लाल कपड़े पर रखकर मा लक्ष्मी को अरपित कर दें और अगले दिन इस कपड़े को अच्छे से बांद कर लपेट कर धन अस्थान पर रख दें अगर पहले से आपने किया है तो वापस से फिर से इसी प्रक्रिया को दोराए उसी कौड़ी के सहारे जीवन में धन बढ़ेगा लक्ष्मी स्थिर रहेगी तुलसी पे साम ने साम के समय घी का दिया जरूर चलाईएगा मा लक्ष्मी की कृपा बरसेगी सनातन धर में स्वस्तिक को परब्रम्व की संग्या दी गई है और पुरानों में स्वस्तिक को धन की देवी मालक्ष्मी और बुद्धी के देवता भगवान गनपती का परतीक भी माना गया है और स्वस्तिक जो है दो सब्दों से बनाया है सू और अस्ति जिसका अर्थ होता है सुभो कल्यान हो वैसे तो जोतिस में स्वस्तिक के कुछ अलग प्रियोग भी बताएंगे हैं जिने करने से जीवन की समस्त बाधाएं दूर होती है और धन भाने स्वभाग अखंड लक्षमी की प्राप्ति होती है तो आपके घर में जो तूलसी के पौधे हैं उसमें लाल धागा जरूर बांद दीजेगा मौली धागा पतला सा हलका डिला करके ही बांदना है आपको और बांदते समय आप अपने मन की मनोकावना जरूर कहें आपकी मनोकावना पूर्ण होगी और जब आप चुकि इस बा आप अशनान करते हैं तो असीम पुण्यष होता है जीवन की मुस्किले दीर होती है चोंडे का चुरन लागा कर सरीर में अस्नान करें लोग सन्यासी है उसी के पौधे की जल्की मिटव्य हैनौ भगवान श्रीविष्ण के औ के अंद उममक के चप करें तो उत्तब है तो इस दिन मालक्षमी सबसे ज्यादा प्रसंद ने रहती हैं जो की जीवन में खुसियां देती हैं तो इस दिन विशेश प्रयोग जरूर करें और सुभा पांच बजे से सुभा दस तीस तक मालक्षमी पीपल के बिख्ष पर निवास करती है इसलिए है संस्कृत में सुभ और अस्टी हुआ जिसका अर्थ होता है सुभ और फ्रस्तिक से परिवार धन स्वास्द समंधी समस्याइं भी स्वास्तिक से कैसे आप तुमाम परेशानियों से च्छुटकारा पा सकें आए जानते हैं सबसे पहली बात तो अपने घर के मुखे दरव लगाई या असोप के पत्तों का भी लगा सकते हैं इसके बाद घर के मुख्य दर्वाजे पर बाहर की तरफ से हल्दी और चावल यानि चावल थोरा सा आप लेकर भीगो लें और उसको पीस कर्व का पेस्ट बना लें उसमें हल्दी डाल कर एक चुटकी आप इसी घोल से घर के मुख्य दर्वाजे पर बाहर की तरफ से स्वस्तिक बनाए या तो उपर में बीचो बीच बनाए या फिर दोनु तरफ बनाए अगर हल्दी चावल का नहीं बनाते हैं तो सिंदूर में तेल या फिर घी मिक्स करके भी आप बना सकते हैं ये स्वस्तिक आपके जीवन में सुबता को बढ़ाएगा नकात्म कुर्जाओं को दूर करेगा और मा लच्षमी और गनेजजी की किरपा भी बरसेगी तो स्वस्तिक का निसान जो होता है जीवन में सिर्फ मंगल ही लेकर आता है और कुछ नहीं अब घर के मंदिर में जब आप पूजा पाट कीजिएगा जब आप दीपक जलाते हैं पूजा करने के समय तो क्या करें है लेकि पहले एक बात जस जालने जब आप स्वस्तिक बनाएगा तो दोनों तरप नों तरब खरी रेखाãyएं जरूर डालिए यह स्वस्तिक को बांधता है अगर आप city बनादेंगे ख़री रेखाय नहीं डालेंHगे तो लख्षमी तो थाल में आप एक स्वस्तिक बना लें सिंदूर से ही छोटा समने यह बहुत बड़ा नहीं बनाना है अब उस पे आप पांस तरह का अनाज रखें या फिर आप सिर्फ चाबल ही रख दें पांस दाने और उसके उपर दीपक जलाएं अगर अना चाबल भी नहीं है तो आप यहां पर फुलों की पंखुडी रखकर फिर दीपक जलाएं तो आपकी मनों कामना जल्दी पूरी होगी अब चुकि यह तीथी बहुत खास है इसलिए आप पूरे घर में जल में थोरा सा पुझा पाट करने के दौर बाद एक सिंपल सा प्रयोग कीजिएगा या पहले भी कर सकते हैं जल ले जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर इस पौनी इसके पूरे घर में चुटकाओ करें बांकी बचा हुआ पानी घर में भी बाहर में भी या दखिए बांकी बचाओ पानी पौधे में डाल दें एक दम से देखिएगा सांत महसूस करेंगे खुद को दूसर से आप बाहर निकलेंगे तो आपके हाथ जो दाहिने तरफ होंगे ने उसी साइड रखें और यह पातर मिट्टी का भी हो सकता है आपके घर में जो भी बढ़ताना आप ओही ले ले लोटा भी हो सकता है तो उसको रख दे और उसके नीचे भी एक स्वस्तिक बना दे जो में बढ़ जाई है घर में उल्टा स्वस्तिक नहीं बनाना चाहिए और मंगल लाता है तो इस तरह से आप जो जल है जो आपने फुलों की पंखुली रखा इसको आप देखिए कम से कम दो दिन रहने दीजिएगा और इस वैसे तो आप पूरे महना जला सकते हैं पूरे साल रख सकते हैं यह अच्छा माना जाता है जल रखना वो आपके घर के सुपता को बढ़ाता है नकात्मा कुर्जा को जल ही सोक लेगा घर के अंदर नहीं आता है इसलिए रखा जाता है और जब भी सुब मंगल दिन हो तो यह जल जरू रखें अब इसको दो दिन के बाद चल रहा है भिबाद नहीं हो आपका घर नहीं बन पा रहा सब्सक्तित अधान सबस्थ करें ठांजें पर एकixel के समस्या ऊर घर बना पीछे अरि ζो इसको да में अब जब मनो कामना पूर्ण हो जाए तब पिर शेया पंधर लेते हैं आप उजग नहीं आ एं और रहते हैं भी बात नहीं जहां रहते हैं वहीं के पास कि किसी भी जो भना टीवना नहीं परिशनी तब सूने के पहले अपनी तरजनी उंगली कहते हैं। इंडेक्स फिंगर कहते हैं, आप हवा में ही स्वस्तिक बनाएं और फिर आप सो जाएं, देखिए अगर नींद अच्छी आएगी, बहुत अच्छी, और तरजनी उंगली से जब आप स्वस्तिक बनाते हैं तो बुरे सपने भी नहीं आते, और घर के बाहर अगर आप, चुक स्वस्तिक बनाकर उस पर मुर्ति अस्थापित करेंगे, तो आपकी मन्नत जल्दी पूरी होती है, जो बैपारी है, वो अपने बैपार अस्थल पर हल्दी के पॉडर से यह घोल से स्वस्तिक बना दें, तो आपका बैपार अच्छा चलेगा, और किसी का नजर भी आपके बैपार को नहीं लगेगा, तो इस दिन आप जो भी प्रियोग करेंगे, उसका आपको फल जरूर मिलता है, दान जरूर कीजेगा, ताकि कलोरो गुना अधिक फल मिले, और अगर आप गले में स्वस्तिक धारन करना चाहते हैं, तो चांदी या सोने का स्वस्तिक इस दिन आ कर जाएगी, अगर आप चाहते हैं सही तरीके से स्वस्तिक का लाब मिले, तो गोल घेरे के अंदर जो स्वस्तिक है, उसी का लॉकेट लाइए, और इस दिन मालक्षमी को समर्पित कर पूजा पाट कर आप गले में लाल धागे में धारन कर सकते हैं, या लाल धागे के सहार बांद कर धारन कर लें, साथ ही जहां भी आप स्वस्तिक बनाएं, चाहे घर का मुखे दरवाजे पेर हो या कहीं भी, दो खड़ी रेखाएं, स्वस्तिक के दोनों तरफ जरूर बनाईए, ताकि लक्षमी स्थिर रहे, धन्यवाद, फिरूद, प्रूद, प्रूद,